कुछ लोग कह रहे हैं कि यदि एनकाउंटर पर कोई शक है तो न्यायालय में जाकर गुहार लगाए। ऐसे लोगों से बस इतना पूछना है कि क्या न्यायालय से किसी की जान भी वापस मिल सकती है। बीजेपी राज में एनकाउंटर का आंकड़ा गैर कानूनी हत्याओं की नाइंसाफी का भी आंकड़ा है, साथ ही पीडीए के विरुद्ध हुए अन्याय का भी। मंगेश एनकाउंटर को लेकर अखिलेश यादव पहले भी बोल चुके हैं, लेकिन अखिलेश यादव ने अपने इस बयान में एक बड़ा सवाल उठाया है। सवाल यह है कि क्या अदालतें जानें वापस कर सकती हैं? जाहिर है इस सवाल का जवाब नहीं में ही है। अखिलेश यादव ने यह सवाल तब उठाए हैं जब मंगेश यादव के एनकाउंटर केस में ये बात कही जाने लगी कि एनकाउंटर फेक है या सही, इसको अगर जानना है तो कोर्ट का रास्ता अख्तियार करना चाहिए। जाहिर है ये बात योगी सरकार के सपोर्टर्स और बीजेपी वाले कह रहे हैं। वहीं अखिलेश यादव पूरी तरह से मंगेश यादव के परिवार के साथ ही हैं। साथ ही अखिलेश यादव पर मंगेश यादव का परिवार फिलहाल पूरा भरोसा कर रहा है, क्योंकि इससे पहले भी मंगेश यादव के पिता ये बयान दे चुके हैं कि अगर अखिलेश यादव का फोन नहीं आता तो पुलिस वाले हमें बॉडी भी नहीं देते। साथ ही मंगेश के पिता ने यह दावा किया कि उनका लड़का गलत नहीं था, उनको जानबूझकर उठाया गया। मंगेश के पिता ने तो सीबीआई की जांच की मांग भी कर दी है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अगर सीबीआई की जांच हो जाएगी तो साफ पता चल जाएगा कि कौन चोर है और कौन क्या है। वहीं अखिलेश यादव के इस ट्वीट के पहले से ही मंगेश एनकाउंटर केस को लेकर बीजेपी और समाजवादी पार्टी में जबरदस्त राजनीतिक वार पलटवार जारी है। अखिलेश यादव पहले ही ये कह चुके हैं कि मंगेश की जाति देखकर उसके साथ ऐसा किया गया है। हालांकि इस बारे में यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने दावा ठोका है कि गुंडे और माफिया एक एक कर यमलोक की यात्रा करते रहेंगे। इसका क्या मतलब समझा जाए। साथ ही योगी ये भी कहते हैं कि इससे यूपी की जनता जनार्दन के साथ हुए अन्यायों का हिसाब किताब भी चुकता होता जाएगा। हालांकि इस मामले में यूपी एसटीएफ की 11 मेंबर्स वाली टीम भी सवालों के घेरे में घिरती नजर आ रही है, क्योंकि एनकाउंटर के मौके पर से खींची गई एक तस्वीर ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। इस तस्वीर में एसटीएफ की टीम को लीड करने वाले डिप्टी एसपी डीके शाही और उनके 3 साथी जूते के बजाय चप्पल में खड़े दिख रहे हैं। Mangesh Yadav Encounter केस का पूरा सच क्या है ये तो फिलहाल कहा नहीं जा सकता, लेकिन जिस तरीके से मंगेश के पिता ने सीबीआई जांच की बात की है, उस दिशा में काम हो तभी कुछ सामने आएगा। उससे पहले बीजेपी और समाजवादी का ये वार पलटवार का दौर जारी रहेगा। फिलहाल अखिलेश ने ट्वीट किया है, उसका जवाब योगी सरकार या फिर यूपी बीजेपी कब और कैसे देती है ये देखना अहम होगा। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।